फ्रेंड्स नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट रॉबिन सिंह। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Pleated Skirt kaise बनाई जाती है। दोस्तों ये प्लेटेड जो स्कर्ट आज की वीडियो में आपको सीखने को मिलेगी, इसको आप शॉर्ट टॉप या फिर क्रॉप टॉप के साथ पहन सकते हो, बहुत ही ज़बरदस्त इसका लुक आता है। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आपने अब तक हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे नए चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हमारे नए चैनल का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको दिखाता हूँ आज की जो वीडियो है जिसमें हमने स्कर्ट बनाई है, उस स्कर्ट का थोड़ा सा डेमो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये है मेरी वाइफ, इन्होंने पहनी हुई है एक स्कर्ट। आपको इनका थोड़ा लुक दिखाता हूँ। देखिए ये है फुल Pleated Skirt और बहुत ही ज़बरदस्त इसका लुक आता है। तो दोस्तों किस तरह से ये बनेगी आपको आज की वीडियो में यही देखने को मिलेगा। ये देखिए दोस्तों, आप पीछे से इसको मैं लुक दिखाता हूँ, ये देखिए। तो ये जो स्कर्ट है इसका ज़बरदस्त लुक आता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको मैं ये स्कर्ट सिखाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो, सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स ये जो आप कपड़ा देख रहे हो ये मेरे पास है ग्लेस कॉटन। ये देखिए दोस्तों ये ग्लेस कॉटन का कपड़ा है और ये ढाई मीटर का जो कपड़ा है, इस ढाई मीटर कपड़े में से दोस्तों मैंने बनानी है Pleated Skirt. फ्रेंड्स किस तरह से इसकी कटिंग होगी ये मैं आपको आज की वीडियो में बता ही रहा हूँ। और दोस्तों साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ, ज़रूरी नहीं है कि ढाई मीटर में ही बनानी है, अगर आप चाहो तो दो मीटर में बना सकते हो, वो तो डिपेंड करता है जितना ज़्यादा कपड़ा होगा उतना ज़्यादा इसका घेर बनेगा। तो दोस्तों इसकी जो बेल्ट लगेगी, बेल्ट के लिए मैंने ब्लैक कलर का कपड़ा यूज़ करा, अच्छा इसमें कंट्रास्ट के लिए। तो वो जो उसकी बेल्ट लगेगी ब्लैक कलर की, उसके लिए मैंने सिर्फ ये कपड़ा लिया है पच्चीस सेंटीमीटर। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ क्या इसका मेजरमेंट है और किस हिसाब से इसकी कटिंग होगी। ये आप देख सकते हो ये कपड़ा डबल है, इसको मैंने इस तरह से रखा हुआ है। सबसे पहले आप इस कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लें। ये देखिए ये टोटल चार बार मैंने फोल्ड कर लिया है इस तरीके से। फोल्ड करने के बाद अब फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये जो कपड़ा मैंने इस तरह से फोल्ड किया है। अब इसकी आपको सबसे पहले बताता हूँ मैं लंबाई क्या है। इसकी जो लंबाई तैयार हमें चाहिए वो चाहिए अड़तीस इंच, और इसकी जो कमर है, कमर है इसकी चौंतीस, यानी कि लेंथ ये देखिए अड़तीस है और जो कमर है वो है थर्टी फोर। बिल्कुल आसान तरीके से ये स्कर्ट आपको मैं बताता हूँ किस तरह से इसकी कटिंग हमने करनी है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स करना क्या है, जैसे कि आप देख सकते हो पूरा का पूरा ये कपड़ा है, इस कपड़े को हमें पहले करना है दो भागों में डिवाइड। ये देखिए ये दो पार्ट मैंने कर लिए हैं। दो पार्ट करने के बाद अब इसे आप इस तरह से फोल्ड करें। ये देखें दोस्तों, कहने का मतलब मेरा ये है कि जो बंद वाला हिस्सा ये वाला, ये आपको अपनी तरफ रखना है और ये जो खुला वाला हिस्सा ये आपको उस तरफ रखना है। सबसे पहले लंबाई का नाप लगाएंगे हम। लंबाई के लिए करना क्या है फ्रेंड्स, ये देखिए तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक निशान लगाना है सिर्फ आधा इंच का। ये देखिए ये आधा इंच का जो निशान है ये मैंने इसलिए लगाया क्योंकि इसके ऊपर लगेगी बेल्ट, और बेल्ट की चौड़ाई रखनी है हमने दो इंच। तो दोस्तों करना क्या है, ये आधा इंच के निशान से आपको दो इंच ऊपर लेना है। ये देखिए यानी कि ये आधा इंच मार्जिन हो जाएगा और दो इंच ऊपर इसमें बेल्ट लग जाएगी। ये दो इंच ऊपर निकालते हुए आपको लंबाई नापनी है। लंबाई है अड़तीस इंच, ये अड़तीस इंच लंबाई यानी थर्टी एट इंच इसकी लंबाई है। आप इस लंबाई पर निशान लगाएं एक इस तरीके से। और इसके अलावा नीचे फोल्ड करने के लिए आपको लेना है लगभग दो इंच। दो इंच हम इसको नीचे से फोल्ड करेंगे। बस इतना सा आपको काम करना है और कर लेनी है कटिंग। तो फ्रेंड्स बिल्कुल आसान तरीका है, इसमें सिर्फ लंबाई का और कमर का नाप लिया जाता है, बाकी किसी नाप की जरूरत नहीं होती। तो ये जो हमारी स्कर्ट है, स्कर्ट की कटिंग हो चुकी है। अब फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसमें लगाएंगे प्लेट्स। प्लेट्स के लिए ऊपर वाला भाग है, ये देखिए ये दो पार्ट्स हैं आपके, दोनों को अलग कर लें आप इस तरीके से। अब ये जो पूरा का पूरा कपड़ा है, इस कपड़े में फ्रेंड्स हमें इस तरीके से प्लेट्स लगानी है। ये देखिए ये जो प्लेट्स हैं इस तरीके से लगेंगी। और ये प्लेट्स किस तरीके से लगानी है, कितना डिस्टेंस रखना है, ये सब कुछ मैं आपको बताता हूँ डिटेल में। तो फ्रेंड्स प्लेट लगाने के लिए क्या करना आपको दिखाता हूँ मैं। इसके टोटल दो पार्ट्स हैं, एक पार्ट्स में मैंने प्लेट्स लगा ली हैं। ये देखिए मैंने जो प्लेट्स लगाई हैं किस तरीके से लगाई पहले मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स दो इंच इधर से और दो इंच इधर से मैंने गैप छोड़ा है। और इसका जो टोटल ये देखिए ये सत्रह इंच आपको दिख रहा होगा, यानी कि जो सिलाई लगेगी एक सिलाई इधर लगेगी और एक सिलाई हमारी इधर लगेगी। ये हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन होगा। मान लीजिए किसी कभी लूज़ करनी हो तो हमारे पास ऑप्शन होगा इसको लूज़ करने के लिए भी। तो इस तरीके से दोस्तों दोनों तरफ आपको डेढ़ डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए ये देखिए लगभग ये डेढ़ इंच का मार्जिन है और इतना इधर आपको छोड़ना है। और जो प्लेट्स लगाने के लिए आपको दो इंच से आपको प्लेट स्टार्ट करनी है और आपको इस तरह से प्लेट लगाने की हमारी जो कमर है हमारी चौंतीस कमर तैयार हो जाए। तो ये देखिए सत्रह इंच का ये टोटल यहाँ पर मैंने निशान लगा दिया है। इसी तरीके से दूसरे वाले जो इसका पार्ट्स है उसमें भी मैं प्लेट्स लगाऊंगा, सत्रह इंच में उसको भी मैंने कवर करना है। तो प्लेट्स कैसे लगेंगे आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल में दिखाता हूँ। ये देखिए दूसरे वाले पार्ट पर। तो फ्रेंड्स ये दूसरा वाला पार्ट्स है, यहाँ से मैं दो इंच का एक निशान लगाऊंगा और इस निशान से फ्रेंड्स ये देखिए मैंने प्लेट्स लगानी है, ये देखिए इस तरीके से। और आपकी जानकारी के लिए मैं ये बता दूँ, ये जो प्लेट्स मैंने लगानी है ये सिर्फ प्लेट मैंने आधा इंच का जो मार्जिन रखते हुए अंदर की तरफ इस तरह से प्लेट्स लगानी है। ज़रूरी नहीं है कि आधा इंच में ही प्लेट्स कवर हों, अगर आपके पास कपड़ा और भी ज़्यादा है तो आप प्लेट्स का दायरा बढ़ा सकते हो, अगर कपड़ा कम है तो प्लेट्स आप छोटी भी कर सकते हो। प्लेट के लिए कोई इश्यू नहीं है कितनी फिक्स रखनी है, बस ये है कि पहले प्लेट सारी आपकी बराबर हो। और जो कमर का आधा होता है, जैसे चौंतीस कमर है, चौंतीस का आधा होता है सत्रह, तो आपको एक पार्ट को सत्रह में कवर करना है। इस तरीके से दोस्तों ये प्लेट्स आपको लगानी है। ये मैं आपको मशीन पर दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए प्लेट्स लगा रहा हूँ मैं सिर्फ आधा आधा इंच के करीब, आधा से पौना इंच के बीच का इसका जो मैंने डिस्टेंस रखना है। और ये जो सिलाई है आपको कच्ची सिलाई लगानी है।
इस तरीके से। तो दोस्तों इतनी सिलाई लगाने के बाद एक बार आपको यहाँ से नाप लेना है कि आपका ये सत्रह इंच में आएगा नहीं आएगा। तो दोस्तों मुझे लगता है आराम से आ जाएगा। इसमें केवल अभी एक तो प्लेट और डालूंगा मैं और आराम से अपना सत्रह इंच में कवर हो जाएगा। ये देखिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए दोनों ही पार्ट्स में मैंने प्लेट्स लगा ली है और इसका जो दायरा है मैंने प्लेटों के ज़रिए इसको मैंने केवल सत्रह इंच में रेडी करना है। ये देखिए, ये देखिए आपको जो सिलाई लगानी है सत्रह इंच पे लगानी है। ये देखिए सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह इंच का एक पार्ट ये तैयार कर लेना है, एक सत्रह इंच ये कर लेना है। दोस्तों प्लेट्स लगाने के बाद अब जो सबसे मेन काम है वो है इसकी प्रेस, क्योंकि बेल्ट लगाने के बाद प्रेस करने में दिक्कत आएगी, इसलिए पहले इसको आपकी जितनी भी सारी प्लेट्स हैं इनको आप ढंग से पहले प्रेस कर लें, प्रेस से इसका असली लुक आएगा। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो skirt के दो पल्ले हैं और एक पल्ले पर ये जो मैंने प्लेट्स लगाई थी इसकी मैंने अच्छी तरह से कर ली है प्रेस। प्रेस आपको जो प्लेट्स की करनी है बिल्कुल नीचे तक करनी है तो ही इसका जो है असली प्लेटों वाला लुक आ जाएगा। अब दोस्तों एक पल्ले की तो प्रेस मैंने कर ली है, दूसरे वाले की जो है प्रेस कैसे होगी वो मैं थोड़ी सी आपको प्रेस करके दिखाता हूँ एक दो प्लेट्स की। बाकी असली जो काम है इसमें प्लेट्स का ही है। प्लेट्स की अगर आप अच्छी तरह से प्रेस कर लेते हो तो आपका जो है इसका ज़बरदस्त लुक आता है, वो आता है प्लेट्स से। तो दोस्तों इसमें जो प्रेस होगी वो कैसे होगी ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए आपको करना क्या है, आपको इस तरीके से इसको बिछा लेना है कपड़े को। बस इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको कि आपको जो भी जितनी भी प्लेट्स हैं इनकी जो प्रेस है वो आपको बेल्ट लगाने से पहले ही करनी होगी, क्योंकि बेल्ट लगाने के बाद क्या है कि अच्छी तरह से प्रेस आपकी हो नहीं पाती। तो ये देखिए आपको इस तरीके से ये प्लेट को पकड़ना है और इस तरीके से नीचे तक इसमें आपको इसकी क्रीज़ बनाते हुए, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ क्रीज़ मैंने बना ली है। अब यहाँ से इसकी मैं प्रेस स्टार्ट कर रहा हूँ। ये देखिए ये एक प्लेट मैंने बना ली है। अब इसी तरीके से आपको ये दूसरी वाली प्लेट है इसको उठाना है और बराबर बराबर डिस्टेंस रखते हुए इस तरीके से ये दो प्लेट्स हो गई। इसी तरह से सीक्वेंस वाइज आपको सारी के सारी जितनी भी प्लेट्स हैं आपको इस तरह से प्लेट्स का बनाते हुए इसमें आपको प्रेस करनी है। दोस्तों जो मेन काम है इस skirt का वो प्लेट्स का ही है, इसलिए इस skirt का नाम है Pleated Skirt. अगर आपकी प्लेट्स एकदम अच्छी और सटीक बन जाती हैं, अच्छी तरह से प्रेस कर लेते हो तो बहुत ज़बरदस्त लुक आता है इसको पहनने के बाद।
तो दोस्तों इसी तरह से सारी की सारी प्लेट्स हैं, आप इनका प्रेस कर लें। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो दोनों ही आगे और पीछे के जो पार्ट्स हैं दोनों की मैंने प्रेस कर ली है। प्रेस करने के बाद अब आपको करना क्या है, इसको इस तरह से रखना है एक दूसरे के ऊपर। जैसे कि आप देख सकते हो, बस रखते हुए एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो सीधा वाला हिस्सा आपका अंदर होना चाहिए, ये भी सीधा है, ये भी सीधा है। अब आपको फ्रेंड्स जो सिलाई लगानी है इसमें साइड में, उसके लिए क्या करना है आपको, ये देखिए एक मैंने निशान लगा रखा है, ये निशान लगाया है मैंने लगभग साढ़े छः इंच पर। तो आपको इसी तरीके से दोनों तरफ से साढ़े छः इंच साढ़े छः इंच जो है गैप रखते हुए ऊपर की तरफ कपड़ा छोड़ते सीधी सिलाई लगानी है। ये क्यों रखना है, क्योंकि दोस्तों इसमें हम दो बेल्ट लगाएंगे ऊपर अलग-अलग। वो दो बेल्ट इसलिए लगाई जाएंगी क्योंकि दोस्तों मान लीजिए अगर कभी लूज़ करना हो तो अगर मैं हम चाहें तो उसमें एक बेल्ट भी लगा सकते हैं, पर एक बेल्ट लगाने के बाद कभी इसको लूज़ करना हो तो लूज़ करने में प्रॉब्लम आएगी। अगर हम दो बेल्ट अलग-अलग लगा देंगे तो आसानी से ये लूज़ भी हो सकती है कभी इसको लूज़ करना हो तो। तो फिलहाल दोस्तों आपको दोनों को दोनों तरफ सिलाई लगा के इसको बंद कर लेना है। ऊपर से आपको साढ़े छः इंच साढ़े छः इंच छोड़ देना है। तो दोस्तों ये सिलाई मैं लगा के आपको पहले दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स दोनों तरफ सिलाई मैंने लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद अब मैं इसको आपको करके दिखाता हूँ थोड़ा सीधा। इस तरीके से इसको आपको कर लेना है सीधा, ये देखिए। अब फ्रेंड्स सीधा करने के बाद हम इसमें लगाएंगे साइड में चैन। चैन लगाने के लिए बहुत ही आसान तरीका आपको बताऊंगा। चैन हमेशा आपको लगानी है लेफ्ट हैंड की तरफ। ये देखिए, ये लेफ्ट हैंड की तरफ मैं चैन लगाऊंगा। हमें करना क्या है, ये जो निशान लगाया था हमने, जो एक्स्ट्रा है सत्रह इंच के अलावा, यहाँ पर आपको हल्का सा कट लगा लेना है, ये देखिए। और इस कट के अकॉर्डिंग ही फ्रेंड्स ये देखिए आपको ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको अंदर की तरफ में फोल्ड करते हुए आपको चैन लेनी है और चैन को इसके नीचे रखते हुए बिल्कुल आसानी से एक ही सिलाई में चैन आपकी लग जाएगी। अब दोस्तों एक चैन कैसे लगेगी ये मैं आपको बताता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इस कट से इस कट को मिलाते हुए यहाँ पर आपको रखना है और केवल एक ही सिलाई में ये चैन आपकी लग जाएगी। इसके बाद इस कट को आपको यहाँ से पकड़ना है और सारा का सारे मार्जिन को अंदर करते हुए यहाँ पर आपको सिलाई लगानी है। और अब इस सिलाई को यहाँ से आपको घुमाना है। तो फ्रेंड्स केवल एक ही सिलाई में आप देख सकते हो ये चैन हमने लगा ली है। बहुत आसान है चैन को लगाना। अब फ्रेंड्स करना क्या है आपको, ये देखिए चैन लगाने के बाद अब आपको जो एक्स्ट्रा जो चैन होती है इसकी आप कर लें कटिंग। ये देखें इसकी हमें ज़रूरत नहीं होगी।
अब इसके बाद ज़रूरत पड़ेगी हमें बेल्ट की। बेल्ट लगाने के लिए क्या करना है दोस्तों, आपके पास बुकरम हो या पेस्टिंग हो तो दोनों ही ऑप्शन आपके पास होते हैं। मैं तो इसमें फ़िलहाल यूज़ कर रहा हूँ बुकरम का, हर घर में आसानी से बुकरम मिल जाती है। तो जो भी आपको बेल्ट लगानी है, करना क्या है आपको, आपको जिस तरफ चैन लगाई है चैन वाली तरफ से आपको लगभग तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। तीन इंच ले लो, चार ले लो, मतलब चैन की तरफ से आपको एक्स्ट्रा ही लेना है। और जो पीछे वाला भाग है चैन की तरफ जो नहीं है, इधर आपको बराबर रखना है। तो इस तरह से आप बुकरम की जो है बेल्ट काट सकते हो। इसके बाद करना क्या है आपको, अगर आप चाहो तो सेम कलर की भी इसमें बेल्ट लगा सकते हो, लेकिन दोस्तों मैं इसमें जो बेल्ट लगा रहा हूँ वो लगा रहा हूँ ब्लैक कलर की। इससे बहुत अच्छा इसके अंदर लुक आएगा। बेल्ट बनाने के लिए करना क्या है, आपको इस तरह से बुकरम को इसके ऊपर रखना है और आपको आधा इंच का कपड़ा लेते हुए यहाँ पर सीधी सिलाई लगानी है। और सीधी सिलाई लगाने के बाद इसका जो नेक्स्ट प्रोसीजर होगा बेल्ट बनाने का, वो मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, एक तरफ से सिलाई लगा ली है। अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट जो प्रोसीजर है ये है, इसको आप जैसे ये इसको इस तरह फोल्ड करोगे तो आपकी जो बुकरम होगी अंदर की तरफ चली जाएगी। उसके बाद आपको एक सिलाई लगानी है यहाँ पर। दोनों ही बेल्ट आपको इसी तरीके से बनानी है। बस आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपका ये जो कपड़ा है लगभग इतना हो कि आपका जो बेल्ट के साथ मार्जिन में अटैच हो जाए, यानी आधा इंच का आपको कपड़ा ये वाला एक्स्ट्रा चाहिए। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको ये सिलाई लगा के दिखाता हूँ, उसके बाद मैं बताऊँगा किस तरीके से ये बेल्ट आपकी कंप्लीट हो जाएगी और कैसे बेल्ट को हमने लगाना है। तो फ्रेंड्स, बनानी है हमने टोटल दो बेल्ट्स। एक बेल्ट मैंने कंप्लीट कर ली है। एक बेल्ट मैं आपको दोबारा प्रोसीजर बताता हूँ किस तरह से इसको मैंने सिलाई लगाई थी। ये सिलाई लगाने के बाद इस बुकरम को अंदर की तरफ इस तरह से आपको फोल्ड करना है और यहाँ पर आपको लगानी है सिलाई। ये देखिए, सिलाई लगानी है आपको आधा इंच का मार्जिन रखते हुए। ये देखिए, ये सिलाई लगाने से फ़ायदा ये होता है कि आपकी जो बुकरम में अच्छी तरह से पकड़ कर जाती है दोनों कपड़ों को। तो फ्रेंड्स, दोनों बेल्टें हैं जो आगे पीछे की हमने रेडी कर ली हैं। इस बेल्ट को लगाना बिल्कुल आसान है। बस आपको करना क्या है, आपको इस बेल्ट को ये देखिए इस तरह से उठाना है। ये जो सिलाई है इस तरह से लगेगी और ये सारा का सारा मार्जिन है जो अंदर की तरफ चला जाएगा और ये ऊपर की तरफ आ जाएगा। एक चीज़ का आपको याद रखना है, इधर से आपका जो बेल्ट है बिल्कुल बराबर होनी चाहिए और इधर से जितनी भी बेल्ट आपकी बढ़ रही है उसको बढ़ने दें। इसको बाद में हम सेट करेंगे जब इसमें हुक लगाएंगे। तो दोस्तों ये सिलाई ऐसे लगेगी आपको, आपको दोबारा मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, इसको रखना है आपको और आप चाहें तो ये सिलाई किसी भी छोर से शुरू कर सकते हैं, या तो आप इस, इस सिलाई को इधर से शुरू कर सकते हैं या फिर आप इसको इधर से शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो सिलाई है बिल्कुल आसान तरीके से आपकी लग जाएगी। तो ये सिलाई देखें दोस्तों, मैं इधर से शुरू करता हूँ और ये सिलाई लगा के आपको मैं इसका लुक दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये बेल्ट को मैंने अटैच कर लिया है। अटैच करने के बाद ये सारा का सारा मार्जिन ऊपर की तरफ रखते हुए अब आपको एक सिलाई लगानी है बिल्कुल ही किनारे पर। ये देखिए यहाँ पे सिलाई लगानी है, जिससे क्या है ये सारा मार्जिन अंदर चला जाएगा और ये जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा है आपका, इसको इसके साथ यूँ फोल्ड करते हुए आपको सीधी सिलाई यूँ निकाल देनी है। ये देखें दोस्तों, इसी तरीके से ये जो मैंने बेल्ट लगाई है, पीछे भी मैंने इसमें बेल्ट लगा ली है। अब ये जो सिलाई ऊपर वाली लगानी है, ये कैसे लगानी है, ये मैं आपको मशीन पर बताता हूँ। तो फ्रेंड्स अब आप देखें ये सिलाई कैसे लगाएंगे। इस मार्जिन को अंदर करते हुए आपको इस तरह से सिलाई लगानी है किनारे पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये सिलाई मैंने लगा ली है इसमें, और ये जो एक्स्ट्रा है जो हमारी बेल्ट, इसके नीचे जो कपड़ा था इसको भी मैंने नीचे से कवर कर लिया है। अब इसी तरीके से अब आपको जो दूसरा वाला पार्ट है इसका बेल्ट का, उसमें भी आपको सिलाई लगानी है। सिलाई लगाना बिल्कुल आसान है। ये देखिए अब आपको सिलाई यूँ लगानी है। ये जो कपड़ा है ये वाला, इसको आप इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करें और यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। अब फ्रेंड्स इस सिलाई को पूरा आपको ख़त्म करते हुए इसको कंप्लीट कर लेना। उसके बाद मैं बताऊंगा आपको नेक्स्ट प्रोसीजर। फ्रेंड्स बेल्ट लगाने के बाद अब देखिए आपको इस जगह से नापना है सत्रह इंच। सत्रह इंच कहाँ पर आ रहा है, ये देखिए सत्रह इंच यहाँ पर आ रहा है। यहाँ पर आप चौक से निशान लगा लें। इसी तरह से आप जो पीछे वाला हिस्सा है यहाँ पे भी सत्रह इंच नापना है, जैसे ये मैंने नाप लिया है। अब दोस्तों इसको आपस में इस तरह से मिलाते हुए जो थोड़ी सी हमारी सिलाई बच रही थी साइड की, इस सिलाई को हमने मिलाना है आपस में और सीधी सिलाई लगा लेनी है। इससे क्या होता है दोस्तों, आपकी जो कमर है चौंतीस इंच कंप्लीट तैयार हो जाएगी। और मान लीजिए कभी आपको कमर लूज़ करनी हो तो हमारे पास ये एक्स्ट्रा जो कपड़ा बच रहा है, जैसे पैंट में पीछे होता है जेंट्स पैंट में, आप चाहो तो उसको बाद में लूज़ भी कर सकते हो। तो फिलहाल दोस्तों इस सिलाई को कंप्लीट करते हैं, उसके बाद हम इसमें लगाएंगे साइड में हुक। फ्रेंड्स हुक लगाने के लिए करना क्या है आपको, ये देखिए जिस तरफ आपने ये वाला हुक लगाना है, आपको मैं दिखाता हूँ ये हुक कैसे लगेगा। आपको इस चैन से आगे लेके चलना है लगभग एक इंच, एक इंच पे आप एक निशान लगाएं इस तरीके से, और इस निशान से आपको फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद ये जो चैन की जो सीध है ये देखिए यहाँ पर आ रही है, और इस जगह पर आपको ठोकना है हुक इस तरीके से। इसको सीधा करें। ये रेडीमेड हुक होते हैं, आप चाहो तो सुई धागे से भी एक हुक आते हैं वो भी लगा सकते हो। इस तरीके से इसको आपने अंदर इसके तरफ डालना है, और ये जो तीन इसमें बाहर की तरफ एंगल नज़र आ रहे हैं इनको आपने फोल्ड करना है। इसको फोल्ड करने के लिए दोस्तों आपको ज़रूरत पड़ेगी कैंची की। अब कैंची की मदद से आपको इस तरह से इन हुक्स को फोल्ड करना है। और दोस्तों ये जो हुक है इसके अंदर फिक्स हो जाता है। तो इसको फिक्स करने के बाद अब फ्रेंड्स हमारे पास जो है जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा है ये वाला बेल्ट का, जो आप चाहो तो उसकी कटिंग कर सकते हो या फिर बिना कटिंग करे आपको इसको इस, इस तरह से अंदर के फोल्ड करते हुए आपको यहाँ पे सिलाई लगानी है इस तरीके से। आप सिलाई लगा सकते हो या फिर तुरपाई भी कर सकते हो। तो दोस्तों एक तरफ तो इसमें इस तरह से हुक लग जाता है। अब जो दूसरी तरफ आपको हुक लगाना है उसके लिए आपको क्या करना है, ये देखिए जैसे आप इसको बंद करोगे, बंद करने के बाद हमारा ये जो हुक है ये हमारा हुक इस जगह पर आएगा, ये देखिए। तो आपको दूसरा जो हुक लगाना है, बिल्कुल आसान तरीका दोस्तों, इसके सीध में आपको ये देखिए इस हुक को लगाना है इस तरीके से। इसको लगाने के बाद इसे आप इस तरह से, जिस तरह से मैंने कैंची से इसको दोनों तरफ से फोल्ड किया था, इसे भी आपने कैंची की मदद से इसको फोल्ड कर लेना है। और ये जो एक्स्ट्रा जो है थोड़ा सा कपड़ा इस इस तरह बढ़ाते हुए आपको इसे भी आपने इस तरह से फोल्ड कर लेना है ताकि बिल्कुल नीचे से चुभे ना। तो दोस्तों इस तरीके से आपका आसानी से हुक लग जाएगा। अब इसको आपने सिलाई या तुरपाई से दोनों तरफ से कवर कर सकते हो। तो दोस्तों ये काम करने के बाद जो इसका लास्ट काम बचेगा वो बचेगा इसका घेरे का। इसका जो घेरे का एक्स्ट्रा जो कपड़ा लिया था दोस्तों मैंने वो लिया था दो इंच। आपको दो इंच पे फोल्ड करते हुए इस तरीके से आपके पास ऑप्शन दो हैं, आप चाहो तो इसके नीचे तुरपाई कर सकते हो या चाहो तो सिलाई भी कर सकते हो। तो दो इंच इस तरह से फोल्ड करते हुए आपको बिल्कुल आसान तरीके से सीधी एक सिलाई लगानी है और सीधी सिलाई लगाने के साथ ही आपका जो ये स्कर्ट है कंप्लीट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो नीचे से घेरा इसका मैंने फोल्ड कर दिया है और इसमें जो हुक का काम था वो भी हुक भी मैंने इसमें आसानी से लगा लिए हैं। तो दोस्तों इस तरह से जो ये है कंप्लीट हो चुकी है हमारी Pleated Skirt. अब फ्रेंड्स इसमें सिर्फ एक काम रह गया है, इसमें इंटरलॉक रह गया है और इसकी एक बार दोबारा से प्रेस होगी। हालांकि दोस्तों एक बार में इसकी मैंने प्रेस कर ली थी प्लेटों की, लेकिन क्या है कि जब हम बनाते हैं तो थोड़ा बहुत इसमें झोल वगैरह आ जाते हैं। जैसे ये देखिए दोबारा इसमें सलवटें आ गई हैं, लेकिन अब इसको दोबारा प्रेस करने में हमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि हम ऑलरेडी हमारी क्रीज बनी पड़ी है। अब दोस्तों इसको बस एक बार प्रेस करना है और प्रेस करते ही हमारी ये जो है स्कर्ट पहनने के लिए रेडी है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया है कि Pleated Skirt किस तरह से बनाई जाती है। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.